हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? Magnet brains Hindi medium में मैं लाली वर्मा आप सभी सातवीं कक्षा के विद्यार्थियों का बहुत बहुत स्वागत करती हूं। साथ ही साथ ये आशा भी करती हूं कि आप सभी होंगे स्वस्थ, खुश और प्रसन्न। प्रिय विद्यार्थियों, बड़ा मजा आता है, बड़ा अच्छा लगता है जब आप सभी कमेंट करते हैं और अपनी बातों को व्यक्त करते हैं कमेंट के माध्यम से, ताकि हम सब, हमें पता चल पाता है कि विद्यार्थी क्या चाहते हैं, क्या उनको अच्छा लग रहा है और कौन-कौन से प्रश्न आपके मस्तिष्क में घूम रहे हैं। तो बच्चों, किसी भी तरह से संकोच मत कीजिए, डरिए मत, हम हैं आपके लिए, Magnet Brains है आपके लिए, जो कक्षा सातवीं से बारहवीं तक की online school education 100% free provide करता है, जिसमें किसी भी तरह की पेड सब्सक्रिप्शन की बात नहीं की जाती और ना ही कभी की जाएगी। बस आपको तो ध्यान से Video देखना है, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है और ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है, ताकि आपके सभी जो भी फ्रेंड्स हैं, जहां कहीं भी रहते हैं, बस उनको पता चल जाए कि अब सातवीं कक्षा की हिंदी भी आ गई है Magnet Brains पर। तो अब आपको डरने की जरूरत नहीं है, कक्षा में अव्वल आना है और सभी प्रश्नों के उत्तर सबसे पहले हाथ खड़ा करके देना है, है ना। चलो तो चलते हैं इसी क्रम के साथ हमने अपनी पाठ्य पुस्तक का पहला पार्ट पूरा कर दिया है और उसके बहुविकल्पी प्रश्न, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में आपने बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया, इसके लिए जोरदार तालियां। चलते हैं हम दूसरा जो पार्ट है हमारा नचिकेता, जो लिया गया है कठोपनिषद से, करते हैं इसके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। अब बहुविकल्पी प्रश्न या MCQs हर एक परीक्षा में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं। नचिकेता को भी देखिए, जिस तरह से ये दिख रहे हैं ना चित्र में, ठीक उसी तरह से इनका व्यक्तित्व था। तेजस्वी बालक, पितृभक्त बालक और आत्मज्ञानी बालक। स्वयं यमराज से इन्होंने आत्मा का ज्ञान, आत्मा के रहस्य का ज्ञान प्राप्त किया। छोटी सी आयु में इन्होंने सभी जो भी जितना भी ज्ञान अर्जित करना चाहिए ना, कर लिया। अच्छे अच्छे संत महात्मा भी आत्मा के रहस्य को जान नहीं पाए, परंतु कुमार नचिकेता ने ये भी यमराज से प्राप्त किया। आइए अब चलते हैं इसी के बहुविकल्पी प्रश्नों की ओर। जैसा कि मैंने पहले भी आपको बता दिया है कि जो भी बहुविकल्पी प्रश्न या मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं उसमें जिम्मेदारी आपकी ज्यादा है। क्यों, बता देती हूं फिर से एक बार। पाठ आपने पढ़ लिया, कहानी आपने सुन ली, नचिकेता कौन थे, नचिकेता के पिताजी कौन थे, नचिकेता कैसे थे, नचिकेता ने किस कितनी विद्या अर्जन की, कितनी शिक्षाएं प्राप्त की, ये सब आपने जान लिया। अब अब करना क्या होता है MCQs में कि आपको ध्यान से पहले प्रश्न को पढ़ना होता है। कभी-कभी नहीं और है, इस तरह के नहीं और है में बच्चे ध्यान से पढ़ते नहीं और नहीं को है समझ लेते हैं, है को नहीं, और प्रश्न गलत कर आते हैं। ऐसी गलती गलती से भी मत करना। <laughs> ठीक है, तो यहां पर आपको प्रश्न पढ़ना है बहुत ध्यान से। विकल्प रहेंगे चार और चार विकल्प में से एक विकल्प आपको सही चुनना है। विकल्प जिसको अंग्रेजी में ऑप्शन कहते हैं, तो सही विकल्प को चुनकर आपको उसको लिख कर आना होता है परीक्षा में। अब कैसे चुनेंगे सही विकल्प? हम्म, ढूंढेंगे कि भाई पहला सही कहाँ है, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, जल्दी से देख लिया। नो वे, ऐसे मत करना। हर एक विकल्प को अच्छे से पढ़ना, ठीक है? हर एक विकल्प को अच्छे से पढ़ना। यदि लग रहा है कि नहीं, मत करो, उसको क्रॉस कर दो। दूसरा भी नहीं, तीसरे में थोड़ा कंफ्यूजन है, चौथे में थोड़ा कंफ्यूजन है, तो पहला दूसरा क्रॉस करो। अब आपको क्या लग रहा है कि कौन सा नहीं हो सकता है उन दोनों में से, क्योंकि यहाँ केबीसी तो है नहीं कि हम फिफ्टी फिफ्टी ले लें भाई। फिफ्टी फिफ्टी में भी दो चले गए, दो रह गए, फिर तो आपको करना ही पड़ेगा। फोन अ फ्रेंड का कुछ है नहीं सिस्टम, <laughs> ऑडियंस पोल आप ले नहीं सकते, तो आपको अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करना है। तो इसके लिए आपको बहुत अच्छे से पहला जो वीडियो आता है ना पाठ का, उसको देखना है, सुनना है, समझना है, ताकि चाहे कोई कविता हो, चाहे कोई कहानी हो, चाहे कोई पौराणिक कथा हो, उसको आप सुन लोगे, जान लोगे तो समझ पाओगे। जैसे पहला प्रश्न आया, नचिकेता क्या था? अब विकल्प जो दिए हैं उनमें से हमको एक सही विकल्प चुनना है। तो विकल्प क्या है? पहला दिया है उद्दंड, दूसरा पितृभक्त, तीसरा मूर्ख, चौथा शरारती। तो क्या नचिकेता उद्दंड थे? नहीं नहीं नहीं, हटा दो इसको, नहीं थे ना, तो अब इसको हटा दो। पितृभक्त थे, बस ज्यादा जाने की जरूरत ही नहीं है। जब आपको किसी प्रश्न का उत्तर बहुत जल्दी मिल जाए, लेकिन उसमें आपको हंड्रेड परसेंट सही होना चाहिए कि बिल्कुल सही है, तभी आप देखो, नहीं तो आपको सभी ऑप्शंस को पहले देखना है। तो ये आपने पितृभक्त कहा और ये सही जवाब है। दूसरे प्रश्न की ओर चलते हैं और अब देखते हैं कि आप कैसे सही चुनोगे, ठीक है। बाजश्रवा ने कौन सा यज्ञ किया? महर्षि बाजश्रवा कौन थे? नचिकेता के पिताजी। बहुत बढ़िया। कौन सा यज्ञ किया? पहला राजसूय, दूसरा अश्वमेघ, तीसरा सर्वमेघ, चौथा गायत्री यज्ञ। क्या उन्होंने राजसूय किया था, अश्वमेघ किया था, सर्वमेघ किया था या गायत्री किया था? तो समय आपके पास है और आपको कैसे उत्तर लिखना है पता है ना। जैसे दूसरे का आपको चुनना है कि ए है, बी है, सी। ए बी सी डी में से आप मान लो आपको लग रहा है कि भाई सी है, तो आप लिख दो दूसरे का सी।
ठीक है, यदि आपने दूसरे का सी लिखा है तो ये बिल्कुल सही जवाब है। जिसने भी दूसरे का उत्तर सी दिया है उनका उत्तर बिल्कुल सही है। और बताया आपने कैसे दिया, क्योंकि आपने ध्यान से पहला वीडियो देखा, उस कथा को सुना, क्योंकि सर्वमेघ यज्ञ करवाया गया था ऋषि महर्षि वाजश्रवा द्वारा, जिसमें उनको सब कुछ दान देना था। अब देखते हैं आगे का प्रश्न क्या है। वाजश्रवा ने नचिकेता को दान में किसे दिया? कहानी याद करो, जब हमने पढ़ी थी कहानी कि वो बूढ़ी बूढ़ी गायों को दे रहे थे ब्राह्मणों को, जबकि हाँ, जबकि सर्वमेघ यज्ञ में तो सबसे प्रिय जो होता है अच्छी अच्छी वस्तुओं को दान में दिया जाता है, लेकिन महर्षि वाजश्रवा के अंदर लोभ आ गया और वे छांट छांट कर कमजोर सी, बूढ़ी सी, कम दूध देने वाली गायों को ब्राह्मणों को दान में देने लगे। बालक नचिकेता से रहा नहीं गया। उसने कहा, पिताजी ये आप क्या कर रहे हैं? आपको तो सबसे प्रिय वस्तु देना चाहिए ना दान में, और सबसे प्रिय तो मैं हूं, आप मुझे दान दे दीजिए। वाजश्रवा को गुस्सा आ गया, छोटा मुंह बड़ी बात करता है, इतना सा है और मेरे समक्ष इस तरह से बात करता है, जा मैंने तुझे भी दान दे दिया। किसे? और क्रोध में, आवेश में वो भूल गए कि वो क्या कह रहे हैं। प्रश्न यही है कि वाजश्रवा ने नचिकेता को दान में किसे दिया? बताओ। पहला पंडित को, दूसरा यमराज को, तीसरा गुरु को, या चौथा ब्राह्मणों को। अब इतनी हमने बात कर ली है तो अनुमान भी आप लगा सकते हैं कि उन्होंने गुस्से में आकर कह दिया नचिकेता से और फिर पछताते रहे, बहुत पछताए वो, रोका भी उन्होंने। तो किसी को दान देने से इनमें से किसको दान देने में भयभीत हो जाना है? हाँ, ए बी सी डी, क्या लगता है आपको तीसरे का उत्तर ए बी सी डी में से कौन सा उत्तर होगा? बी, यमराज को। और यदि जिसने बी किया है उसका जवाब सही है। ठीक है, आगे चलते हैं। नचिकेता किस प्रवृत्ति का बालक था? किस प्रवृत्ति का? पहला दिया है अहिंसक, दूसरा साधु, तीसरा उदार, चौथा त्यागी। ओहो, देखो अब यहां अहिंसक, साधु, उदार, त्यागी, ये चारों ही बड़े अच्छे गुण हैं, लेकिन हमें देखना है कि नचिकेता किस प्रवृत्ति का बालक था। हम्म, हिंसा करना पाप है तो अहिंसा अच्छी प्रवृत्ति है, साधु सज्जन अच्छी प्रवृत्ति है, उदार अच्छी प्रवृत्ति है, त्यागी अच्छी प्रवृत्ति है। तो भाई नचिकेता में इनमें से क्या था? अब है ना बात, अब अच्छे से सोचो, चार सेकंड देती हूं आपको। एक, दो, तीन, चार। अहिंसक, साधु, उदार या त्यागी। तो साधु, साधु का, साधु के अंतर्गत ये सब कुछ आ जाएंगे, सब कुछ, सब कुछ, सब कुछ, ये सब इसी में समाहित है, इसलिए साधु ही सही है। साधु अहिंसक भी होते हैं, साधु उदार भी होते हैं और साधु त्यागी भी होते हैं। इसलिए साधु प्रवृत्ति का बालक था नचिकेता। समझ में आ रहा है? यज्ञ के अंत में बाजश्रवा के मन में क्या आ गया? जैसे ही यज्ञ समाप्त हुआ, अब बारी आई कि दान देना है, तो वो गए अपनी गौशाला। गौशाला में उनकी बहुत सारी गायें बंधी हुई थी। अब क्या हुआ? क्रोध, अंत में क्या आ गया? क्रोध, दूसरा स्मरण, तीसरा लोभ, चौथा मोह। जैसे ही वे गौशाला में गए, उनके मन में क्या उत्पन्न हो गया बेटा? पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा? तीन सेकंड्स आपके पास हैं उत्तर चुनने के लिए, ए, बी, सी या डी। हम्म, यस, तीसरा विकल्प यदि आप चुनते हैं तो आपने सही चुना है, क्योंकि क्रोध तो उस समय आया नहीं था, कुछ याद भी नहीं आई थी, मोह की भी बात नहीं थी, उनके मन में लोभ आ गया था। और लोभ कैसा आया कि अरे इतनी प्यारी प्यारी गायों को देकर क्या करना है, यज्ञ तो हो ही गया, तो क्यों ना बूढ़ी और कमजोर गाय ब्राह्मणों को दे देते हैं। अब ब्राह्मण जो यज्ञ में शामिल होने आए थे वे कुछ कह नहीं सकते थे, इसलिए वो चुपचाप देखते रहे। और जब नचिकेता ने देखा था तब उसने अपने पिताजी से कहा था। अगला प्रश्न, बाजश्रवा यज्ञ के अंत में कैसी गाय दान में दे रहे थे? <laughs> तीन चार बार हम इस बात का जिक्र कर चुके हैं। पहला दिया है बूढ़ी, दूसरा दिया है दूध वाली, तीसरा दिया है बंध्या, चौथा उपरोक्त सभी। तो कैसी गाय दे रहे थे वो? हम्म वो दे रहे थे बूढ़ी गाय। जो ब्राह्मण, पहले उन्होंने क्या कहा था कि मैं सभी गायों को दान में दे दूंगा, लेकिन यज्ञ की समाप्ति के बाद उनके मन में लोभ की भाव लोभ की भावना आ गई और उन्होंने बूढ़ी गायों को दान में देने का निश्चय किया और वो ब्राह्मणों को बूढ़ी गाय दान में देने लगे। अगला, यम के द्वार पर नचिकेता कितने दिन भूखे प्यासे बैठा रहा? बताओ। जब यमराज को दे दिए गए नचिकेता, तो नचिकेता कहते हैं पिताश्री मैं जा रहा हूं, मुझे अनुमति दीजिए। नहीं पुत्र, तुम नहीं जा सकते। मैंने तो बस ऐसा ही कह दिया था। नहीं, पितृ आज्ञा मेरे लिए सर्वोपरि है और अब मुझे जाना ही होगा। गए, लेकिन जब यमराज की यमपुरी पहुंचे तो द्वारपाल ने उन्हें वहीं रोक लिया कि नहीं, तुम्हें प्रतीक्षा करनी पड़ेगी क्योंकि यमराज अभी नहीं है। तो कितने दिन यम के द्वार पर नचिकेता कितने दिन भूखे प्यासे बैठा रहा? पहला चार दिन, दूसरा दो दिन, तीसरा तीन दिन, चौथा पांच दिन। चार, दो, तीन या पांच। ध्यान दो जरा, क्या पढ़ा था हमने कि वो दो दिन भूखा रहा, वो तीन दिन भूखा रहा, वो चार दिन भूखा रहा या पांच दिन भूखा रहा नचिकेता? दो, तीन, चार, पांच। वो रहा था तीन दिन भूखा प्यासा, प्रतीक्षा ही करता रहा कि जब यमराज आएंगे मैं उनसे भेंट करूंगा। और यमराज से भेंट करने पर यमराज उसकी बौद्धिक कुशलता को देखकर प्रसन्न हो गए। बोले तीन वरदान मांगो वत्स, तुम्हें क्या मांगना है? तो क्या वरदान मांगे थे? किसी को याद है वो तीन वरदान? कि मैं कभी क्रोध ना करूं, ऐसा कुछ? हाँ, और और क्या कहा था बताइएगा लिखकर, हमने समझा था। अगला, छोटा मुंह बड़ी बात करता है, किसने कहा? इसकी चर्चा भी हमने अभी की थी। पहला दिया है यमराज ने, दूसरा दिया है बाजश्रवा ने, तीसरा दिया है नचिकेता ने, या कोई नहीं। छोटा मुंह बड़ी बात करता है, किसने, क्यों, कब, कहां? गौशाला में गाय को दान करते समय जब ऋषि महर्षि बाजश्रवा ब्राह्मणों को बूढ़ी गाय दान में दे रहे थे तो उसने कहा पिताजी ये क्या कर रहे हैं आप? आपने तो सर्वमेघ यज्ञ किया है और उसमें तो आपको प्रिय वस्तु दान में देना है।
ये अनुचित है, उचित नहीं है। मैं आपकी प्रिय वस्तु हूं, मुझे दान में दे दीजिए। तब किसने कहा होगा? आप बताइए, क्या यमराज ने? नहीं। क्या बाजश्रवा ने? बिल्कुल, क्योंकि पिता थे उनके बाजश्रवा। अगला, नचिकेता पाठ किस ग्रंथ से संकलित है? किस ग्रंथ से? पहला दिया है महाभारत, दूसरा रामायण, तीसरा पंचतंत्र या चौथा कठोपनिषद। वेरी गुड, कठोपनिषद से लिया गया है। ठीक है, अगला, नचिकेता ने किसे दान में देने को मना कर दिया? पहला गाय, दूसरा शेर, तीसरा बिल्ली, चौथा उपरोक्त सभी। और गाय भी कैसी गाय? कैसी गाय दे रहे थे उनके पिताजी ब्राह्मणों को? बूढ़ी, कमजोर, कम दूध देने वाली, छांट छांट कर दे रहे थे। नचिकेता ने साफ कह दिया, पिताजी आप इस तरह से मत दीजिए ब्राह्मणों को, आपको तो सबसे प्रिय वस्तु देना है ना, तो मुझे ही दान कर दीजिए। ऋषि वर को गुस्सा आ गया, बोले छोटा मुंह बड़ी बात करता है, जा मैंने तुझे दान दे दिया यमराज को। नचिकेता पितृभक्त थे, उन्होंने उसी वक्त सहर्ष स्वीकार किया और बोले मैं यमपुरी जाऊंगा, पिता की आज्ञा मेरे लिए सर्वोपरि है। और उन्होंने जो पहला वर मांगा था वो यही मांगा था कि यमराज, मेरे पिता ने जो सर्वमेघ यज्ञ किया है उसका सुफल उन्हें प्राप्त हो जाए, ये उन्होंने मांगा था। समझ में आया? तो यहां पर उन्होंने गाय देने से मना किया था कि ऐसी गाय तो मत ही दीजिए आप, यदि बूढ़ी बूढ़ी गाय दे रहे हैं तो। तो मेरे बच्चों, एक छोटा सा बालक अपनी बुद्धि के चलते यमराज जिससे प्रसन्न हुए और यमराज ने प्रसन्न होकर उसको आत्मा का रहस्य प्रदान कर दिया। जब ये उसने वरदान मांगा कि मुझे आत्मा का रहस्य जानना है, तो यमराज चकित हो गए कि इतना सा बालक भला ये क्यों जानना चाहता है। उसने कहा, बा, बालक वत्स, ये तुम क्यों पूछना चाहते हो, ये तो बड़े बड़े ऋषि मुनि ज्ञानी तक नहीं जान पाए हैं। लेकिन बोले यमराज, जब आपने मुझे तीन वर मांगने का आश्वासन दिया ही है तो मुझे आत्मा का रहस्य बताइए। यमराज ने उसे आत्मा का रहस्य बताया। तब से नचिकेता आत्मज्ञानी के रूप में भी जाना जाता है। यदि प्रश्न इस तरह से आ जाए कि नचिकेता को और क्या कहा जाता है तो आत्मज्ञानी, या प्रश्न आ जाए कि आत्मज्ञानी किसे कहा जाता है तो आप उत्तर लिखिएगा नचिकेता। ठीक है, इसी तरह से आप भी अपने मन में त्याग और स्वाभिमान की भावना को रखते हुए अपने जीवन का यापन करना है, अपने कर्म के प्रति पूरी तरह से समर्पित रहते हुए Magnet Brains पर बने रहना है, जो सिर्फ आपके लिए प्यारे बच्चों। मिलते हैं अगले Video में। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। Bye bye, thank you so much.